हेलो एवरीवन, मैं दिव्या डीडी स्टडी सेंटर में आप सभी का स्वागत है। आज हम सीखने वाले हैं तीन अंक का ghatana. हम एक अंक का और दो अंक का ghatana सीख चुके हैं, तो आज हम आपको इस वीडियो में तीन अंक का ghatana सिखाएंगे। यह घटाने का सिंबल है। घटाने को इंग्लिश में subtraction कहते हैं। तो आइए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो जब भी हम जोड़ते हैं या घटाते हैं तो हम इधर से जोड़ते घटाते हैं। तो ऊपर क्या है आठ और नीचे क्या है नौ। आठ क्या है, छोटी संख्या है नौ से, तो घटेगा नहीं। तो आठ क्या करेगा, ये अपने बगल वाले से क्या लेगा, कर्ज लेगा, उधार लेगा। तो इसको एक यहाँ पे दे देगा, तो यहाँ हो जाएगा अट्ठारह। अट्ठारह में से नौ को हम घटाएंगे तो कितना बचेगा, नौ। नौ नौ क्या होता है अट्ठारह, तो अट्ठारह में से नौ घटाएंगे तो नौ बचेगा। कर्जा तो एक लेता है लेकिन हम उसको दस मानते हैं, तो इससे एक कर्जा लेगा तो यहाँ हो जाएगा दस और आठ पहले से है तो हो जाएगा अट्ठारह। तो अट्ठारह में से नौ जाएगा तो नौ बचेगा। अब यहाँ पे क्या बचेगा चार, क्योंकि यहाँ पे पाँच है, इसने एक इसको कर्ज दे दिया था तो यहाँ पे चार ही बचेगा। तो चार में से सात घटाना है तो घटेगा नहीं क्योंकि सात संख्या बड़ी है चार से, तो ये चार क्या करेगा, नौ से एक कर्ज लेगा तो यहाँ हो जाएगा चौदह। चौदह में से हम सात को घटाएंगे तो सात आएगा। सात और सात कितना होता है चौदह। यहाँ पे कितना बचा आठ। यहाँ पे नौ है लेकिन इसने एक इसको कर्ज दे दिया था तो यहाँ पे आठ बचेगा। आठ में से चार घटाएंगे तो चार आएगा। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो आइए हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इस बार आपको समझ में आ जाएगा। इसको भी घटाते हैं। यहाँ है पाँच और यहाँ है आठ। पाँच में से आठ नहीं घटेगा क्योंकि आठ क्या है, बड़ी संख्या है पाँच से, पाँच क्या है, छोटी संख्या है। तो पाँच क्या करेगा, जीरो के पास जाएगा और जीरो से कर्ज मांगेगा। जीरो के पास तो कुछ भी नहीं है, जीरो का मतलब कुछ भी नहीं, तो ये कैसे दे पाएगा, ये तो नहीं देगा। लेकिन ये क्या करेगा कि छः के पास जाएगा जीरो और छः से कर्ज मांगेगा, तो छः एक इसको उधार देगा, तो यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे हो जाएगा दस, क्योंकि कर्जा तो एक मांगते हैं लेकिन उसका मतलब दस होता है, तो यहाँ हो जाएगा दस। अब जीरो के पास दस हो गया तो जीरो क्या करेगा कि पाँच को एक कर्ज देगा, तो यहाँ पे बचेगा नौ, यहाँ पे नौ बचेगा, एक दे देगा तो यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह, क्योंकि यहाँ पे पाँच ऑलरेडी है, एक कर्ज देगा, एक का मतलब होता है दस, तो दस और पाँच हो जाएगा पंद्रह। अब पंद्रह में से आठ को हम घटाएंगे तो ईजिली घट जाएगा। पंद्रह में से आठ घटाएंगे तो बचेगा सात। आगे देखते हैं, यहाँ पे कितना है नौ, नौ में से तीन घटाएंगे तो यहाँ बचेगा छः, और यहाँ पे कितना बचा पाँच, क्योंकि ये छः है, एक कर्ज दे दिया था तो यहाँ बचेगा पाँच, पाँच में से चार जाएगा तो यहाँ बचेगा एक, एक। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।